अपने साथ एक जवान आदमी ले जा सकता है, उसका भी फुरी है, तो इस से इस बहाने जवान लोग है वो भी जा सकते हैं, तो लाइन बड़ी लंबी है, आप भी अपना लाइन में वेब साइट के उपर रेजिस्ट्रेशन होता है, रेजिस्ट्रेशन करा लो, अभी एक प लेखी वो भी देख लेना बड़ी इच्छी पिक्चर है, उसमें एक डायलोग है, सोशल मीडिया पे चल रहा है, शारू खान कहता है, चुनाव के टाइम ये पार्टियां ये नेता वोट मांगने आएंगे, कोई जाती के नाम पे वोट मांगेगा, कोई धरम के नाम पे व हमारे बच्चों के लिए, शिक्षा के लिए क्या करोगे, हमारे परिवार में कोई बिमार होगा, तो उसके इलाज के लिए क्या करोगे, कहता है की नहीं कहता है शारू खान, सही कहता है की गलत कहता है, केवल आम आदमी पार्टी है, जो की लोगों के शिक्षा के लिए और जिसने कभी आके आपको कहाओ कि मैं आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवा दूँगा इसलिए वोट दे देना किसी ने कहाओ मैं आपके एलाल्ज के लिए अस्पिताल, मोहल्ला क्लिनिक बना दूँगा दे देना हम राजनीती में वोट मांगने नहीं आये, हम राजनीती में चुनाव जीतने नहीं आये, हम राजनीती में देश बनाने आये हैं, जनता की सेवा करने के लिए आये हैं, मेरी जिन्दिगी का एक ही सपना है, कि मेरे जीते जी, भारत दुनिया का नंबर वन देश बनना चाहिए, और वो तब ही कि सारी सड़कें सारी बिजली पानी इसका इंतिजाम करना पड़ेगा केवल भाषन बाजी से नहीं होगा मेहनत करनी पड़ेगी पैसा है जो कहते हैं न सरकार में पैसा नहीं है पैसे की बिलकुल कमी नहीं है चोरी बंद हो जाए ना प्रष्टाचार बंद हो जाए पैसे की कोई कमी नहीं है सारे काम हो सकते हैं आज आप इतनी भारी संख्या में आए मैं आपका बहुत-बहुत तहे दिल से शुक्रियादा करता हूं शुक्रियाद एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी